Friends, welcome to my YouTube channel the Nursing Temple. तो friends आज हम देखेंगे क्या difference between community and society या फिर society एंड community बोल सकते हैं। तो आइए friends स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला differences, society is the web of social relationship. Society क्या है? एक वेब है। वेब इट मीन्स कि नेटवर्क है किसका? सोशल रिलेशनशिप का। तो क्या बता रहा है? society क्या है? नेटवर्क है किसका? सोशल रिलेशनशिप। उसके बाद community में देखते हैं। Community is the social group with some degree of we feeling and living in given area. तो community क्या है? जो है social group. Social group it means कि पीपल्स का ग्रुप है जहाँ जो है क्या देखने को मिलता है? वी फीलिंग जो है देखने को मिलता है and living in given area. It means कि एक पर्टिकुलर प्लेस या फिर एरिया पे क्या करते हैं लोग रहते हैं, बिलोंग करते हैं। उसके बाद सेकंड जो है डिफरेंस क्या बता रहा है? इट इज़ अब्स्ट्रैक्ट नेचर. तो society का नेचर कैसा होता है? अब्स्ट्रैक्ट नेचर का होता है, which can not be seen. It means कि हम लोग जो इजीली इसको सीन नहीं कर सकते या फिर टच नहीं कर सकते। उसके बाद community के नेचर कैसे बता रहे हैं ना, it is concrete nature. Community का नेचर कैसा होता है? कॉन्क्रीट नेचर का होता है, जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं? इजीली सीन कर सकते हैं, which can easily seen as group, है ना। कैसे देख सकते हैं इसको? उसका ग्रुप्स के फॉर्म में देख सकते हैं या फिर पर्टिकुलर लोकेशन या फिर एरियाज के फॉर्म में हम लोग उसको देख सकते हैं। उसके बाद थर्ड जो है क्या बता रहा है यहाँ पे? डिफरेंसेस, society इज वाइडर. तो क्या बता रहा है? society क्या है? एक वाइडर है या फिर उसको और क्या बोल सकते हो? लार्ज है ना। society क्या है? एक लार्ज है। There can be more than one community in society. तो क्या बता रहा है? एक society में क्या हो सकते हैं? एक से ज़्यादा जो है क्या हो सकते हैं? कम्युनिटीज़ हो सकते हैं। इट मीन्स कि क्या बता रहा है? society क्या है? लार्ज है, है ना। किससे जो है? community से एक बड़ा है, जहाँ बहुत सारे जो है community जो है society के अंदर में आते हैं। उसके बाद community में क्या बता रहा है? Community is smaller than society. तो क्या बता है? community क्या है? स्मॉल होता है, छोटा होता है, किससे? society से। Mostly a parts of the society. तो क्या बता रहा है? मोस्टली ये किसका पार्ट्स होता है बोल रहा है, है ना। society का एक पार्ट्स होता है या फिर society के अंदर में आते हैं। उसके बाद फोर्थ डिफरेंसेस क्या बता रहा है? Society does not have the specific geographical area. तो society में क्या बता रहा है? society का कोई एक स्पेसिफिक जो है जियोग्राफिकल एरिया नहीं होते हैं या फिर पर्टिकुलर एक प्लेस नहीं होते हैं। उसके बाद community में क्या बता रहा है? Community has a specific geographical area. Community में क्या बता रहा है, है ना। community के पीपल एक पर्टिकुलर एरिया या फिर जियोग्राफिकल एरिया में क्या करते हैं? बिलोंग करते हैं या फिर रहते हैं। उनका क्या होता है? एक पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक क्या होता है? जियोग्राफिकल एरिया या फिर लोकेशन या फिर प्लेस होते हैं। उसके बाद अगला जो है फिफ्थ जो है डिफरेंस क्या बता रहा है? Community sentiment are not present in society, है ना। तो society में जो है क्या देखने को नहीं मिलता है बोल रहा है? Community sentiment. Community sentiment it means कि सेंटिमेंट्स के मीनिंग यहाँ पे आइडिया, थिंकिंग बोल सकते हो या फिर उनके सोच बोल सकते हो या फिर ओपिनियन बोल सकते हो, है ना। तो community में जो है एक जैसा या फिर community वाले जो है, है ना, इट मीन्स society में community वाले जो है सेंटिमेंट देखने को नहीं मिलते। उसके बाद क्या बता रहे हैं यहाँ पे community में there can be no community without community sentiment. यहाँ पे जो है बिना जो है community सेंटिमेंट के यहाँ पे जो है कोई भी community नहीं हो सकती। इट मीन्स कि उनके जो है क्या होते हैं, है ना, थिंकिंग होते हैं या फिर आइडिया या फिर ओपिनियन या फिर उनके सोच जो है क्या होते हैं, एक जैसे होते हैं।
उसके बाद सिक्स जो है डिफरेंसेस क्या बता रहा है, society is the heterogeneous group like that there is the diversity among the members. तो क्या बता रहा है, society कैसे होते हैं, बोल रहे हैं हिट्रोजीनस ग्रुप, है ना। इट मीन्स कि हिट्रोजीनस, इट मीन्स कि डिफरेंसेस जो है देखने को मिलते हैं। कहाँ जो है society के मेंबर्स या फिर पीपल्स में डाइवर्सिटी या फिर बोल सकते हो, है ना, क्या हिट्रोजीनस जो है देखने को मिलते हैं। हिट्रोजीनस इट मीन्स कि डिफरेंसेस बोल सकते हो, है ना। क्या देखने को मिलता है society में जो है डिफरेंसेस जो है देखने को मिलते हैं। That there, there is diversity among the members, और उनमें जो है मेंबर्स में भी जो है क्या होते हैं डाइवर्सिटी या फिर चेंजेस देखने को मिलते हैं। इट मीन्स कि society में जो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज कल्चर के पीपल्स जो है देखने को मिलते हैं। उसके बाद क्या बता रहा है community में, community is homogeneous like that less और not diversity is present among the members. तो क्या बता रहा है community में जो है कैसे होते हैं होमोजीनस वाले पीपल्स होते हैं। इट मीन्स कि सेम पीपल्स जो है देखने को मिलते हैं। इट मीन्स कि एक ही जैसे देखने को मिलेंगे, एक ही जैसे सेम लैंग्वेज देखने को मिलेंगे, है ना, उसका आइडिया थिंकिंग सब जो है क्या होंगे सेम होंगे। उसके बाद लास्ट जो है डिफरेंसेस क्या बता रहा है, society involve both likeness and differences. तो society में जो है क्या होते हैं बोल रहे हैं दोनों जो है देखने को मिलता है, लाइकनेस भी देखने को मिलता है और डिफरेंसेस भी जो है देखने को मिलते हैं। उसके बाद क्या बता रहा है community में, likeness is important than difference in community. तो क्या बता रहा है लाइकनेस जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है बोल रहा है कहाँ जो है community में, या फिर जो है लाइकनेस जो है ज़्यादा देखने को मिलता है एज कंपेयर क्या जो है डिफरेंसेस। इट मीन्स कि community में जो है ज़्यादातर जो है डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलती। इट मीन्स कि community क्या होता है एक जो है स्मॉल ग्रुप्स या फिर विलेजेस बोल सकते हो, जहाँ क्या होते हैं same people, same agriculture, same language, है ना, ये सब की जो है देखने को मिलता है। तो friends आज का क्लास यहीं पे जो है कंप्लीट होता है। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। आई होप आपका जो है आज की क्लास जो है समझ में आया होगा। Thank you friends.